जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आज इस वीडियो में कवर करेंगे हिंदी का practice set नंबर तेरह करेंगे और practice set नंबर बारह तक पूरे कवर कर लिए थे। अगर आप वो वीडियो नहीं देखे हैं तो इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। और आपको जीके जीएस का भी आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप जीके जीएस भी देख सकते हैं। और आज इस वीडियो में टोटल करेंगे पच्चीस क्वेश्चन, जो कि आपको previous year question होगा। और जिस बुक से हमने ये क्वेश्चन लिए हैं उस बुक में आपको छब्बीस से पचास तक आपको दिया हुआ था। तो टोटल करेंगे पच्चीस क्वेश्चन। तो आपको लास्ट में बताना है कि आपको इस पच्चीस में कितना सही हो रहा है और कितना गलत हो रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले फिर मैं आप लोगों को बता दूं कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिए। और व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ जाइए, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डायरेक्ट डायरेक्ट आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उससे आप जुड़ सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, जो व्हाट्सएप नंबर है seven three five two four eight seven three one eight, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। इस पर भी आप मैसेज करिएगा तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं छब्बीस नंबर क्वेश्चन से। तो छब्बीस से अट्ठाईस तक जो क्वेश्चन दिया हुआ है, जो एक ही पैटर्न पर क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके लिए निर्देश दिया हुआ है। निर्देश में क्या है वो पहले पढ़ते हैं, ठीक है। तो दिया हुआ है कि दिए गए अवतरण को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उस पर आधारित प्रश्नों को उत्तर दीजिए, ठीक है। अवतरण को पढ़ना है और उसको पर आधारित जो क्वेश्चन दिया है उसको आपको आंसर देना है। तो अवतरण में क्या दिया हुआ है वो अवतरण पहले पढ़ लेते हैं। आप लोग भी वीडियो को रोक करके आप अवतरण पूरा सही से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आप आंसर दीजिएगा तो आपको हंड्रेड परसेंट सही आंसर आपको आएगा, ठीक है। ये आपको गद्यांश संबंधित ये क्वेश्चन दिया हुआ है। तो अवतरण में क्या दिया हुआ पहले पढ़ते हैं। तो इसमें दिया हुआ है मैटर में कि अनुशासन जीवन निर्माण का मूल मंत्र है। अभुद अभुद्य एवं निश्रेयस की प्राप्ति बिना अनुशासन के संभव ही नहीं। रणभूमि में युद्ध लड़ने वालों सैनिकों के लिए अनुशासन आवश्यक नहीं, प्रत्युत जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में इसकी आवश्यकता है, चाहे व्यक्ति का जीवन हो या समाज या राष्ट्र। फिर जीवन भी तो कुरुक्षेत्र है जिसमें निरंतर युद्ध एवं संघर्ष चलता ही रहता है। इसके आगे दिया हुआ है कि जीवन के कुरुक्षेत्र में अनुशासन विहीन होकर जीना किसी भी प्रकार के श्रेयस्कर नहीं हो सकता। मानव जीवन जिस प्रकृति का अंग है, जिसके अंचल में वह पोषण और विकास पाता है, जिसके चक्रवात से घिरा हुआ तिमिर आलोक प्राप्त करता है, वह प्रकृति भी एक अनुशासन में चलती है और एक शिक्षित शिक्षिका की भांति मानव को भी अनुशासन की शिक्षा देती है। ऋतु चक्र का एक निश्चित अनुशासन का अनुवर्तन करता है। हुक्म बिना न झूले पाता प्रकृति की इसी अनुशासनबद्धता की ओर संकेत करता है। अनुशासन शब्द का अर्थ है किसी एक शासन, आज्ञा, नियम अथवा नियंत्रण का अनिवार्य रूप से पालन। यदि व्यक्ति अपने जीवन में कतिपय निश्चित नियमों का अनुसरण नहीं करता।
जीवन में उस किसी उच्च लक्ष्य या ध्येय की प्राप्ति नहीं कर सकता तो वह जीवन निर्माण में सफल नहीं हो सकता। अनुशासन के लिए यह जरूरी नहीं है कोई दूसरा व्यक्ति अनुशासन करने वाला हो और हम उसके निर्धारित नियमों का पालन करें। ऐसा अनुशासन तो आरोपित अनुशासन होगा जो किसी व्यक्ति या देश की गुलामी का संकेत करता है। स्वाधीन देश में सच्चा अनुशासन वह है जो नागरिकों के हित के लिए होता है और नागरिक भी स्वेच्छा से उसका पालन करते हैं। तो दोस्तों ये था आपको ये गद्यांश एक दिया था, यानी कि एक मैटर पर आधारित गद्यांश दिया रहता है, उससे आपको क्वेश्चन का आंसर देना होता है, यानी कि आंसर उसी में रहता है, उसी का एक पार्ट आपको क्वेश्चन बना देता है, उससे आंसर देता देना होता है। तो ये छब्बीस नंबर क्वेश्चन में क्या क्वेश्चन दिया हुआ है कि जीवन को कुरुक्षेत्र कहने से लेखक का आशय है, आशय की जीवन है, यानी कि जो लेखक है उसको जीवन को कुरुक्षेत्र कहने से लेखक का आशय क्या है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है क्रम प्रधान है, बी में दिया है संघर्ष प्रधान है, सी में दिया है हिंसा प्रधान है और डी में दिया है युद्ध प्रधान है। तो यह जो इसका आंसर जो हो जाएगा, तो जो ऑप्शन नंबर आपको बी में दिया हुआ है संघर्ष प्रधान, ये इसका आंसर हो जाएगा, right answer option number B चला जाएगा। ठीक है, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि मानव लक्ष्य की प्राप्ति में असफलता का प्रमुख कारण है उसका, तो इसका भी right answer option number B हो जाएगा। जो ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है निश्चित नियमों का अनुसरण न करना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। दोस्तों आप लोग गद्यांश को यानी कि वीडियो को रोक करके गद्यांश सही से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आंसर दीजिएगा, हंड्रेड परसेंट आपको सही होगा। तो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन दिया हुआ है कि मनुष्य के लिए प्रकृति को शिक्षिका इसलिए शिक्षिका इसलिए कहा गया है क्योंकि वह क्या है, तो ये ऑप्शन नंबर डी में दिया है स्वयं अनुशासन का अनुवर्तन करते, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस से तीस जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो भी एक ही पैटर्न पर है और उसके लिए निर्देश है, निर्देश में दिया रहता है कि क्या आपको बताना है, तो निर्देश पहले पढ़ते कि इसमें क्या बताना है। तो दिया हुआ है कि दिए गए वाक्य दिए गए वाक्य में गाढ़े छपे शब्द की वर्तनी शुद्धि के लिए दिए गए विकल्पों से शुद्ध वर्तनी चुनिए, यानी कि इसमें जो दिया हुआ है जो गाढ़े वर्तनी जो अथी अशुद्धि है, यानी कि वर्तनी शुद्धि के लिए एक विकल्प जो शुद्ध वर्तनी चुनिए, यानी कि अशुद्धि दिया हुआ है उसको शुद्ध चुनना है तो क्या होगा। तो उनतीस नंबर में दिया हुआ है कि चरखा चलाना सत्यपूर्वक समानता से परिभाषित किया जाता है, तो यानी जो गाढ़ा में ये परिभाषित दिया है तो ये परिभाषित अशुद्ध दिया है, तो इसका जो शुद्ध क्या होगा वर्तनी, तो ये परिभाषित जो है इसका जो शुद्ध वर्तनी की बात किया जाए तो जो परिभाषित जो बी नंबर में दिया है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी यानी कि इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, तीस में दिया हुआ है कि विक्रमी संवत ईस्वी सन से संतावन वर्ष आगे रहता है। तो इसमें जो संवत दिया है, इसमें गाढ़ापन दिया है, तो संवत कौन सा सही होगा? तो इसमें जो संवत जो दिया है ए नंबर में, ये इसका राइट आंसर होगा, यानी कि शुद्ध वर्तनी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, इसका right answer option number A चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस से बत्तीस जो दिया है ये भी एक ही पैटर्न पर उसके लिए निर्देश दिया है। निर्देश में दिया है कि प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए, यानी कि इसमें तत्सम शब्द बताना है। तो अब इकतीस नंबर क्वेश्चन में जो दिया है ऑप्शन नंबर ए में गहरा, बी में तीखा, सी में अटारी और डी में निष्कृष्ट। तो इसमें जो तत्सम शब्द की बात किया जाए तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है निष्कृष्ट, इस ये तत्सम शब्द हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस की बात किया जाए तो बत्तीस का ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि भविष्य, बी में शीर्ष और डी में मानुष और सी में मानुष और डी में कंकर दिया हुआ है। तो इसका जो तत्सम शब्द की बात किया जाए तो तत्सम शब्द जो ऑप्शन नंबर ए में दिया है भविष्य, ये हो जाएगा। ठीक है, इसका right answer option number A हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतीस से चौंतीस एक ही पैटर्न पर निर्देश पहले पढ़ते हैं, निर्देश क्या दिया हुआ है। निर्देश में दिया है कि प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तत् तद्भव शब्द का चयन कीजिए। पहले तो तत्सम शब्द पूछ रहा था, इसमें तद्भव पूछ रहा है। तो तैंतीस नंबर का ऑप्शन नंबर ए में निर्झर, बी में बक, सी में प्रीति और डी में सावन। तो इसमें जो तद्भव शब्द हो जाएगा तो तद्भव शब्द हो जाएगा ये सावन जो दिया है ये तद्भव में चला जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौंतीस की बात किया जाए तो चौंतीस में ऑप्शन नंबर ए में दिया है मुंह, बी में कोकिल, सी में फाल्गुन और डी में भिक्षा। तो इसमें जो तद्भव शब्द की बात किया जाए तो यह मुंह जो है ये तद्भव शब्द में चला जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस से छत्तीस जो दिया है ये भी एक ही पैटर्न पर है। निर्देश पहले पढ़ते हैं क्या दिया हुआ है और क्या बताना है। तो दिया हुआ है कि रेखांकित वाक्यांश के लिए दिए गए विकल्पों में से उपयुक्त मुहावरे का चयन कीजिए, यानी इसमें मुहावरा बताना है कि मुहावरा क्या होगा। तो पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, पैंतीस नंबर क्वेश्चन में दिया हुआ है कि पत्नी व माँ के बीच अनबन में वह बीच में लटक गया, तो इस मुहावरे का क्या होगा। तो आप ऑप्शन नंबर ए में पैरों तले की जमीन खिसकना, बी में दिया है कि त्रिशंकु होना, तो इसका जो right answer option number B हो जाएगा त्रिशंकु होना। ठीक है, इसका right answer option number B चला जाएगा जो सही आंसर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छत्तीस। छत्तीस नंबर क्वेश्चन में कहता है कि अपनी मान मर्यादा छोड़कर क्या तुम उससे भीख मांगोगे, तो इस मुहावरे का जो अर्थ हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर डी दिया है इनमें से कोई नहीं, यानी कि जो ऑप्शन नंबर ए दिया है कि अंगतशय मुनि होना, बी में ठोकरे खाना, सी में हथेली पर सरसों जमाना, ये तीनों में से कोई नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी चला जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस से अड़तीस जो दिया है एक ही पैटर्न पर है, क्या इसमें पूछ रहा है जो पहले निर्देश पढ़ते हैं। निर्देश में दिया हुआ है कि निम्नलिखित प्रश्नों में कहावत के प्रचलित रूप का चयन कीजिए, यानी कहावत का प्रचलित रूप का चयन करना है। सैंतीस नंबर क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कि चोर चोर चचेरा भाई, बी में दिया चोर चोर सौतेली भा, सौतेले भाई, चोर चोर सगे भाई, चोर चोर मौसेरे भाई। तो इस जो कहावत का जो प्रचलन होगा तो ऑप्शन नंबर डी में दिया है चोर चोर मौसेरा भाई, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये सब प्रचलित भाषा होता है जो बोलचाल के भाषा में कहते हैं चोर चोर मौसेरा भाई, ये इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखते हैं। अड़तीस में क्या बताना है। अड़तीस में कह रहा है कि अधजल गगर छल छलकत जाए, यानी कि अधजल गगरी छलकत जाए, ये होता है। अब और बी में दिया है कि अधजल गगर छलकत जाए, आधी गगरी छलकत जाए, अधजल गगरी छलकत जाए। तो ये जो सही यानी कि शुद्ध होता है, जो कहावत होता है कि अधजल गगरी छलकत जाए, गगरी होता है छलकत जाए, जो ऑप्शन नंबर डी में दिया है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी चला जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर उनचालीस से जो बयालीस है ये भी एक ही पैटर्न पर निर्देश पहले पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य खंड के लिए दिए गए विकल्पों में से एक शब्द चुनिए। इसमें एक शब्द चुनना है, जो कि उनचालीस नंबर क्वेश्चन में दिया है कि जो किसी भी पक्ष में न हो उसे के लिए एक शब्द क्या होगा। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है विपक्षी, बी में दिया है तटस्थ, सी में दिया है निरपेक्ष और डी में दिया है कि पक्षहीन। तो जो किसी भी पक्ष में न हो उसके लिए एक शब्द की बात किया जाए तो एक शब्द हो जाता है तटस्थ हो जाएगा। ठीक है, जो तटस्थ होगा, जो कोई मतलब कि किसी भी पक्ष में न हो, तो इसका right answer option number B हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस की बात किया जाए तो चालीस में कह रहा है कि जो बिल्कुल नष्ट हो गया हो, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि ध्वस्त, बी में दिया है भ्रष्ट, सी में दिया है खंडित और डी में दिया है इनमें से कोई नहीं। तो जो बिल्कुल नष्ट हो गया उसको ध्वस्त कहते हैं, यानी कि पूरा खत्म हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है ध्वस्त, जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इकतालीस की बात किया जाए तो इकतालीस में कह रहा है कि पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना, इसका एक शब्द क्या हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि पश्चाताप, बी में प्रायश्चित, सी में दिया है कि प्रताड़ना और डी में दिया है कि इनमें से कोई नहीं। तो जो पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना तो उसे प्रायश्चित एक शब्द कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए तो बयालीस में कह रहा है कि ऐसी चीज़ का निर्माण जो पहले से विद्यमान न हो उसके लिए एक शब्द क्या हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है कि शोध, बी में आविष्कार, सी में अन्वेषण और डी में अनु अनुसंधान दिया हुआ है। तो जो ऐसी चीज़ का निर्माण जो पहले से विद्यमान न हो उसको एक शब्द कहा जाता है कि आविष्कार कहा जाता है, यानी कि आविष्कार किया जाता है, जो पहले से नहीं होता उसको आविष्कार किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस से पैंतालीस की, जो एक ही पैटर्न पर निर्देश पहले देख लेते हैं। निर्देश में क्या है कि निम्नलिखित प्रत्येक वाक्य के लिए नीचे उसके नीचे दिए गए विकल्पों में उसके प्रकार को चुनिए, यानी कि उसमें प्रकार की कौन सा प्रकार है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर तैंतालीस पढ़ते हैं। तैंतालीस में दिया हुआ कि जब जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुके थे। तो इसमें कौन सा वाक्य हो जाएगा? तो जब तक वह घर पहुंचा तब तक उसके पिता जा चुका था, तो इसमें मिश्र वाक्य हो गया। ठीक है, इसका right answer option number C हो जाएगा, मिश्र वाक्य। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस की। चौवालीस में दिया हुआ है कि सरस्वती की कृपा उस पर होती है जो संलग्न होकर विद्या विद्या अध्ययन करता है। तो इसमें कौन सा वाक्य हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा मिश्र वाक्य। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है मिश्र वाक्य, ये भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पैंतालीस की बात किया जाए तो पैंतालीस में दिया हुआ है कि मैंने कहा कुछ और उसने सुना कुछ और। ठीक है, मैंने कहा कुछ और उसने सुना कुछ और, तो इसमें भी जो बात हो जाएगा तो यानी कि संयुक्त वाक्य हो जाएगा। ठीक है, इसका right answer option number B हो जाएगा, संयुक्त वाक्य। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। क्वेश्चन नंबर छियालीस से अड़तालीस एक ही पैटर्न पर, उसके लिए निर्देश है, निर्देश पहले पढ़ लेते हैं। तो निर्देश में दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से प्रयुक्त संधि के प्रकार का चयन कीजिए। यानी कि जो चार ऑप्शन इसमें दिया, इसमें संधि का यानी कि चार ऑप्शन है, संधि का प्रकार इसमें बताने यानी क्वेश्चन है उसका चार ऑप्शन है। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस में पूछ रहा है कि निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद का कौन सा है। तो ऑप्शन नंबर ए में महर्षि, बी में देवेंद्र, सी में सूर्योदय और डी में दत्यारी। तो इसमें जो दीर्घ संधि का जो कहा जाए तो ये दत्यारी जो है जो दीर्घ संधि में आ जाएगा। जो ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है जो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस और सैंतालीस में दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से एक शब्द संधि की दृष्टि से अशुद्ध है, उस शब्द का चयन कीजिए। यानी कि संधि के दृष्टि से अशुद्ध है तो कौन अशुद्ध है, तो जो ऑप्शन नंबर डी में दिया है कि तदुपरांत ये अशुद्ध है, जो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की। अड़तालीस में दिया हुआ है कि सभी को अभ्युदय हेतु प्रयत्न करना चाहिए, इस वाक्य में अभ्युदय शब्द में कौन सी संधि है। तो ऑप्शन नंबर ए में दिया है गुण, बी में दिया है अयादि, सी में दिया है यन और डी में दिया है दीर्घ। तो इसमें जो हो जाएगा यन संधि हो जाएगा। ठीक है, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी यन संधि। अब बात करते हैं उनचास नंबर क्वेश्चन में। उनचास नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि अनु प्लस I plus इत के मेल से बनने शब्द का चयन कीजिए, यानी कि इससे बना शब्द कौन सा हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए में उन्नति, बी में बी में अवनति, सी में अन्वित और डी में अवनति। तो इसका जो शब्द बनेगा तो शब्द जो ऑप्शन नंबर डी में दिया अन्वित है, यही शब्द बन जाएगा, जो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर पचास देखते हैं और आज इस सेट नंबर तेरह का लास्ट क्वेश्चन है।
जो कि दिया हुआ है कि स जोड़ व जोड़ आ जोड़ त जोड़ अ जोड़ न जोड़ त जोड़ र जोड़ अ जोड़ य जोड़ अ के मेल से बने शब्द का चयन कीजिए। तो इस सबसे जो बना शब्द से मेल जो होगा तो ये हो जाएगा स्वातंत्र्य हो जाएगा। जो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है ये स्वतंत्र, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इस ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों ये था आपको हिंदी का practice set नंबर तेरह का टोटल पच्चीस क्वेश्चन। तो आप लोग बताइएगा कमेंट करके कि इसमें आपको कितना सही हुआ है और कितना गलत हुआ है, यानी कि आप अपना स्कोर जरूर शेयर कीजिएगा और दोस्तों को साथ भी ये वीडियो शेयर कर दीजिए। और वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक भी कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिए। और व्हाट्सएप ग्रुप से नहीं जुड़े हैं तो तुरंत व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ जाइए, आपको इंपॉर्टेंट उस पर आपको पीडीएफ और आपको स्टडी मटेरियल आपको उस पर मिलता रहता है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।